गुरु जी एक्चुअली मेरा जो बैक पे बहुत पेन हो रहा है, जैसे कि मेरे को लग रहा है कि ये मसल पेन स्पाइनल कॉर्ड की दोनों साइड में बहुत मसल का दर्द हो रहा है, जैसे कि आगे झुकने से और अ, थोड़ी देर खड़े होने से पूरा पेन आता है स्पाइनल कॉर्ड की तो दोनों साइड का मसल।
दोनों तरफ। हाँ हाँ हाँ।
और और गुरु जी मेरा जो ये भी घुटने में भी जो नी में भी वही पेन आ रहा है।
अच्छा, थोड़ा सा इसको समझने, हाँ हाँ, थोड़ा इसको समझने के लिए क्या करते हैं, एक थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कभी करके देखो, ठीक है ना।
दोनों मेजर पॉइंट। जी।
जिनको भी ऐसा स्पाइनल कॉर्ड के दोनों तरफ में कमर में दर्द आता है या घुटने का दर्द है, उनके लिए जंपिंग थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा जंप करेंगे तो दर्द बढ़ेगा।
जी जी जी।
ऐसा होगा ना? अगर अपने को उठाने की कोशिश करेंगे, दोनों हाथ को किसी दोनों ऊंची जगह पे रख के अपने को उठाने की कोशिश करेंगे तो पता चलेगा कि वो आ, कमर के दोनों तरफ में बड़ा जबरदस्त पेन आया, एकदम अक्यूट पेन आएगा। ऐसा आप कभी करके ट्राई करके देखो, ऐसे दो रॉड होती है ना, उस पे ऐसे हाथ रख के थोड़ा अपने को उठाने की कोशिश करो या किसी ऊंची जगह पे अपने को उठाने की कोशिश करो, तो पता चलेगा कि वो कमर में दोनों तरफ में बड़ा एकदम तेजी से पेन आया। इससे समझ में क्या आ रहा है, इससे समझ में क्या आ रहा है, जब ये अगर करके देखते हैं तो बड़ा पेन आ रहा है, इसका मतलब बहुत आसानी से समझिए कि आपको शरीर उठाते ही पेन आ रहा है, तो शरीर के उठाने की जो स्ट्रेंथ है वो कम हो गई है, है ना। शरीर अपने आप को भी तो उठा के रखता है ना, आप लेटे तो नहीं रहते हमेशा, सुबह उठते हैं काम करते हैं, तो उस समय शरीर को अपने को उठा के रखना पड़ता होगा ना, बॉडी को अपने को सीधा रखना, रखने के लिए जोर लगाना पड़ता होगा ना। बिना जोर लगाए तो आप खड़े नहीं हो सकते या उठेंगे नहीं, लेटे रहेंगे। तो ये जो उठाने की क्षमता है ह्यूमन बीइंग की, यही चीज आप एक बच्चे में देखिए, वो तो कूद रहा है, वो चल भी नहीं रहा, वो कूद कूद के चलता। तो इस शक्ति को उदान शक्ति कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? उदान शक्ति, उठाने की, अपने को उठाने की। बर्ड में ये बहुत ज्यादा होता है, किसी चिड़िया में बहुत ज्यादा होता है, तो इसे इसी की वजह से उदान शक्ति ज्यादा होती है, तो उड़ान भरते हैं, वो उड़ते हैं, आराम से उड़ पाते हैं। ये अपने को पहला, मैं दो तीन तरीके से इसको समझा देता हूं, क्योंकि ये क्वेश्चन तो हर जगह आ रहा है, मगर इसको समझने की कोशिश हम नहीं कर रहे। हम सोचते हैं दर्द हो रहा है, शायद ये मसल का है, शायद ये बोन का है, शायद मेरा हिप जॉइंट में प्रॉब्लम आ गया, ऐसा शायद शायद करते तो किसी का ठीक होता नहीं है ये, है ना। इतने ज्ञानी होने के बाद आप देखिए किसी का तो ठीक होता नहीं है। आप दर्द की दवाई ज्यादा से ज्यादा खाते हो और तो कुछ होता ही, ठीक तो ये होता ही नहीं है।
तो ये जितना भी ज्ञान है वो आपको ठीक तो कर ही नहीं रहा। तो ये आइडिया लगाने से कुछ होगा नहीं। हाँ, आइडिया वहाँ पे काम करता है जहाँ एक इंजरी है, चोट लगी है, वहाँ पे आ, कोई बोन का डिस्प्लेसमेंट हो गया, कोई ऐसा इंटरनल इंजरी होगी तो चलेगा, तो आप स्कैन करो उसको, वो तो आप नहीं भी करोगे तो भी ठीक हो जाओगे। मुझे बताइए कि अगर आप दवाई नहीं खाएँगे तो ठीक हो जाएँगे क्या? आप चोट लगेगी तो? आजकल हमको यह लगता है कि हम बिना दवाई खाए ठीक ही नहीं हो सकते। अरे दवाई खाएँ, बिना दवाई खाए सर्दी जुकाम लग गई, बिना दवाई खाए कितने दिन में ठीक हो गए? तीन से चार दिन में। दवाई खाओगे कितने दिन में ठीक होगे? सात आठ दिन में ठीक हो गए। नहीं समझ में आई बात? पकड़ा नहीं ना आपने। दवाई अगर नहीं खाएँगे तो जल्दी ठीक होंगे, दवाई खाएँगे तो एक दो दिन ज़्यादा लगेगा, मगर क्योंकि वो फैशन में है आपको एक दो दिन ज्यादा चलेगा, मगर दवाई खाना, ताकि सभी बोले अच्छा दवाई खा लो, दवाई खा लो, सभी यही बोलते हैं, तो सबको संतुष्टि करने के लिए आपको दवाई खाना ऐसा लगता है कि जरूरी है, मगर ठीक तो आपका शरीर करता है, दवाई तो नहीं करती, दवाई तो डिले करती है, दवाई तो डिले करती है आपके रिकवरी को। तो पहली बात, उदान शक्ति कैसे बढ़ाएँगे? कौन सी दवाई बनी है इसको बढ़ाने के लिए? अपने को उठाने की शक्ति कैसे बढ़ाएँगे अपने को? हाँ जी, अष्टांग चिकित्सा में अगर आपने नहीं देखा webinar तो प्लीज दोबारा से देखें webinar को। अष्टांग चिकित्सा में Kumbhak ही है जिस जिसके अलग अलग फॉर्मूलेज हैं अष्टांग चिकित्सा, विथ बॉडी मूवमेंट है ना, with the movement of your hand, ऐसा फॉर्मूलेज हैं Kumbhak के। अष्टांग चिकित्सा में हम Kumbhak अलग अलग फॉर्मूले से कराते हैं तो अष्टांग चिकित्सा होता है। तो पहली बात तो उदान शक्ति बढ़ाने के लिए कोई भी आपके पास में दवाई नहीं है। नहीं नहीं, भोजन करेंगे तो हमारी एनर्जी बढ़ जाएगी, अच्छा भोजन करेंगे तो ठीक हो जाएँगे। तो आपने 40-50 साल भोजन किया तो सुपरमैन बन जाने चाहिए थे, सुपर वुमेन बन जाने चाहिए थे, उड़ने लग जाने चाहिए थे। उड़ना लगने तो क्या, वो उठने में भी तकलीफ हो रही है कि नहीं है? अब भी 40-50 साल आपने खाना खाया ना, भोजन किया ना, कमजोर हुए, ये शक्तिशाली हो गए, सुपरमैन बन गए, सुपर वुमेन बन गए, कमजोर ही होते गए। 20 साल 25 साल और खाओ और कमजोर हो जाओगे, और उसके 20 साल खाओ तो पता भी नहीं चले, गायब ही हो जाओगे। इतना भोजन करके आपकी शक्ति कमी होती जा रही है, ज्यादा बढ़ती जा रही है, कम होती जा रही है, लेकिन फिर भी एक आइडिया पकड़ के रखते हैं कि नहीं नहीं कुछ अच्छा खाना कर लेंगे तो फिर हम ठीक हो जाएँगे। नहीं होंगे साहब, आज तक हुए नहीं 40-50 साल में, आगे अगर सोच रहे हो तो ये काम नहीं करता ऐसा, आपको अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। तो उदान शक्ति किसी भी भोजन से नहीं बढ़ेगी, दवाई से तो बढ़ेगी नहीं, आयुर्वेदिक दवाई से भी नहीं बढ़ेगी, आयुर्वेदिक दवाई नुकसान कम करेगा, मगर बाहर से कोई चीज लेने से आपकी शक्ति नहीं बढ़ती। आप शक्ति बढ़ाने के लिए हमेशा दिन रात Kumbhak ही कर रहे हैं, मगर वो कॉन्शियसली ध्यान से नहीं कर रहे, आप अनजाने में हो रहा है, इस वजह से आपको मालूम नहीं है उसका। अगर कॉन्शियसली करेंगे और Kumbhak ही करते हैं, कोई भी एफर्ट डालने के लिए, काम करने के लिए, आप पीछे सांस रोकते ही हैं, तो इससे आपको अगर एक फॉर्मूले से करेंगे उदान शक्ति बढ़ेगी तो इसमें मदद मिल जाएगी, वो पेन कम हो सकता है, है ना। उदाहरण उठाने में अगर आसानी होगी तो पेन कम होगा। अब दूसरा पार्ट करते हैं, अब दूसरा पार्ट आता है। पहली बात ये तो पहली प्रायोरिटी पे जरूरी है। क्या करना है, अपने बॉडी को सपोर्ट करना। बॉडी को सपोर्ट करना क्या कैसे कर सकते हैं, वो जो शक्ति उसकी कम हो गई उसको थोड़ा बढ़ा दीजिए, एकदम से तो बढ़ेगी नहीं, थोड़ा थोड़े दिन प्रैक्टिस करेंगे तो बढ़ जाएगी। तो, तो क्या होगा, कमर दर्द चला जाएगा, नी का पेन चला जाएगा, कई लोगों में चला जाएगा, कई लोगों में कम होगा। अब और क्या चाहिए, अब और क्या चाहिए? अगर आपका मेटाबॉलिज्म खराब है तो आपका रीजनरेशन, यानी कि वहां पे मसल्स जो है बन नहीं रहे, मसल्स कम हो गए, नर्वस सिस्टम जो है वो ठीक से रीजनरेट नहीं हो रहा। वो कैसे होगा, कैसे होगा? अब एक एग्जांपल बताता हूं। आप भोजन कर रहे हैं ना, सभी कर रहे हैं, आपको याद है आपके दादा दादी, याद है दादा दादी याद है वो कैसा खाना खाते थे, भोजन करते थे, आप कैसा भोजन करते है ना? उनसे तो आप बहुत अच्छा भोजन करते हैं ना, हाँ या ना? साफ बताओ, उनसे बहुत अच्छा भोजन करते हो आप, पता नहीं कितने का, कितने नट्स खाते हो, सीड्स खाते हो, सारे तरीके के फल खाते हो। उनको तो नहीं मिलता था ना ये भाई, उनके आसपास में जिस तरीके का कोई कुछ फल है तो जो उग गया सीजन में वही मिलता था उनको। आपको तो आप एक बार ही किसी ऐसे ग्रोसरी के पूरे मार्ट में जाओ, आपको पता नहीं क्या क्या मिल जाएगा। यूएसए के, कनाडा के, अफ्रीका के फल मिलेंगे आपको,
जी जी।
है ना? उनको तो नहीं मिलता था, तो आप तो इतना कुछ खा सकते हैं, मगर, मगर डेफिशिएंसी आप में है या उनमें थी? विटामिन डेफिशिएंसी हम आप में है, आप में है, कुछ तो मिस कर रहे हैं ना, कुछ तो मिस कर रहे हैं।
हम में है।
आप कैल्शियम खाओगे तो कैल्शियम मिलेगा शरीर को?
जी जी।
आपका डॉक्टर क्या कहता है, कैल्शियम की कमी हो गई जी, कैल्शियम खाओ, तो कैल्शियम खाने से बॉडी में कैल्शियम मिल जाएगा। यहां पे सोचिए, आपकी कैल्शियम एब्जॉर्ब करने की क्षमता जो है उतना ही कैल्शियम शरीर एब्जॉर्ब करेगा।
नहीं।
आपकी बॉडी की भोजन को यूज करने की कैपेसिटी कम हो गई है, इसी को कहते हैं मेटाबॉलिज्म वीक हो गया है। और इसके से कौन कौन सी बीमारी होती है?
जी।
डायबिटीज होती है, थायराइड होता है, ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज होता है, जितने भी ये आपके Neuro Musculoskeletal प्रॉब्लम है ये होते हैं। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भी बाद में शुरू होता है, पहले का, क्या गड़बड़ होती है, मेटाबॉलिज्म खराब होता है, कैंसर उसी से होता है, मेटाबॉलिज्म वीक होने से होता है। क्या ये सारी चीजें बढ़ रही हैं?
जी गुरु जी। हाँ।
सब बढ़ रहा है ना? तो आप सोच रहे हैं नहीं नहीं मेरी डायबिटीज, हाँ मैं तो डायबिटीज दवाई खाऊँगा ठीक हो जाएगी।
एट यंग एज।
सौ साल में तो किसी एक की भी नहीं हुई। सौ साल में दवाई खाने से किसी एक इंसान की डायबिटीज ठीक हुई है?
चेक
सोचिए ना, किसी एक की ठीक हुआ है?
लेकिन कंट्रोल हुई है, लेकिन पूरा आरोग्य नहीं हुई।
ये आपका गलत फहमी है कि कंट्रोल हुई है, ये आपकी गलत फहमी है कि कंट्रोल हुई है। कंट्रोल अगर हो जाती डायबिटीज तो डायबिटीज से रिलेटेड प्रॉब्लम ही नहीं होते उस इंसान को। क्या डायबिटीज वाले बंदे को ब्लड प्रेशर होता है, किडनी डैमेज होता है, न्यूरोपैथी होता है, रेटिनोपैथी होता है? जो दवाई खा रहे हैं मैं उनके बारे में पूछ रहा हूं, जो मेडिसिन ले रहे हैं क्या उनको होता है?
जी।
उन्हीं को होता है। मेडिसिन नहीं लोगे तो ये प्रॉब्लम रुक सकती है आपकी। मैं आपको एग्जाम्पल दिखा सकता हूं, जिन्होंने मेडिसिन नहीं लिया उनकी प्रॉब्लम चली गई, जिन्होंने मेडिसिन लिया वो ऊपर चले गए,
प्रॉब्लम बढ़ गई।
प्रॉब्लम बढ़ गई। मैं क्या पूछ रहा हूं, केवल उसका जवाब दीजिए। सौ साल में गोली खाने से डायबिटीज की किसी एक इंसान की डायबिटीज ठीक हुई? किसी की भी ठीक नहीं। आप कहते हैं कंट्रोल होता, ये तो आपके, आपकी गलत फहमी है। कंट्रोल होता तो प्रॉब्लम ही नहीं होती उसकी लाइफ में। तो पहली बात, कंट्रोल करना कोई नियम जो बनाया गया वो केवल एक धंधा है, छलावा है, बिजनेस है, आपका पैसा निकालने का काम है। मैं मतलब कोई अगर इतना इंसान चालू इंसान है जो आपकी जेब से पैसा निकाल सकता है कुछ कुछ दिखा के आपको, तो मैं तो उसको इंटेलिजेंट मानता हूं। मगर आपके लिए मैं कहता हूं, अपना शरीर खराब करके अपना पैसा भी दो, शरीर भी खराब करो, इससे बेवकूफ इंसान तो नहीं हो सकता ना कोई, कि आप किसी को पैसा दे रहे हैं अपना शरीर खराब करने के लिए। ये इसी को, इसी को कहते हैं अपनी बुद्धि का इस्तेमाल नहीं कर रहे आप, किसी ना किसी के बहकावे में आ रहे हैं। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछो ना, सौ साल में कोई डायबिटिक ठीक नहीं हुआ, डायबिटिक की परेशानी गोली खाने से ठीक नहीं हुई किसी की, बढ़ गई बल्कि, तो आप कर क्या रहे हैं? मेटाबॉलिक डिजीज दुनिया में बढ़ रहा है कम हो रहा है? इतना कंट्रोल कर लिया, इतना कंट्रोल कर लिया, बीमारी बढ़ा दी।
बढ़ रहा है।
ये बात समझ में आ रही है आपको मैं क्या बोल रहा हूं? यही बात आप सोचते हैं, अरे मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली कि सारी बीमारी बढ़ा दी।
जी।
कौन सी बीमारी कम हो रही है बताइए? डायबिटीज कम हो रहा है, ज्यादा हो रहा है? बच्चों बच्चों को हो रहा है ना। तो इतना कंट्रोल कर लिया, इतना कंट्रोल कर लिया है कि सारी दुनिया में डायबिटीज फैला दिया।
बढ़ रहे गुरु जी।
ये कंट्रोल कहते हैं इसको। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर दवाई से नहीं जा सकता। आप आँखें खोलिए, नहीं तो अपना शरीर बर्बाद करेंगे, आपको कुछ भी नहीं करेंगे। एक ऐसा टाइम आएगा जब आपका शरीर, आपका शरीर हॉस्पिटल में होगा और वो किसी चीज के लिए रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा होगा, मगर आपने जिन लोगों पे भरोसा किया वो इसकी जिम्मेदारी नहीं लेंगे। न डॉक्टर लेगा, न हॉस्पिटल लेगा, न सरकार लेगी, न डब्ल्यू एच ओ लेगा, ना वो अमेरिका बहादुर लेगा जिसको रोज आप पैसे देते हो, बंदूक बनाता है, वो दूसरों को मारता है, यही काम करता है, आपके पैसे से यही होता है। वो दुनिया पे राज करता है, आप पे राज करता है, क्योंकि आपने सोचा कि अरे वो तो बहुत एडवांस है, एडवांस है, एक इंसान को ठीक नहीं किया, इसे एडवांसमेंट कहते हैं, इसी को साइंस कहते हैं। सभी पूरी दुनिया को बीमार करने को साइंस कहते हैं। कमाल है। तो मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ आपके शरीर की शक्ति है। स्ट्रेंथ हमेशा Kumbhak से बढ़ती है। तो Kumbhak करेंगे तो मेटाबॉलिज्म इंप्रूव होगा, जिससे कि आपके मसल्स बनने चालू होंगे। टाइम अलग अलग लगेगा। देखो आपने दवाई खा के अपना कितना बर्बाद किया है, डिपेंड्स अपॉन that. किसी को छह महीने, किसी को साल, किसी को दो साल, किसी को तीन साल, ऐसा भी हो सकता है। मगर आप ठीक होंगे ये पक्का है, ये पक्का है आप ठीक होंगे, चाहे तीन साल लग जाए। तो ऐसे ऐसे सुरंग में घुसो ना जिसके दूसरी तरफ में लाइट हो।
ક્યારે? ક્યારે?
आप तो ऐसे, आप तो ऐसे सुरंग में घुस रहे हैं जिसके आगे लाइट ही नहीं है, जिसके आगे आप कहाँ पे मिलेंगे, आखिर आखिरकार तो आप हॉस्पिटल में मिलेंगे ना।
થઈ જશે.
ऐसे सुरंग में नहीं घुसना। और जरूरत पड़े, देखो मैं ये भी नहीं कर रहा, बहुत जरूरत पड़े तो आप ले लीजिए वो दवाई, क्योंकि आपने भी दवाई कई आदी बनाया ना शरीर को, तो कभी उसको जरूरत है, बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही तो वो केमिकल लेके थोड़ा, लेकिन लॉन्ग टर्म ना लें, शॉर्ट टर्म के लिए आप उसको यूज कर सकते हैं, मगर उससे जो नुकसान हो रहा है और जिससे आप ठीक होंगे वो तो करना ही पड़ेगा आपको। जिससे आपका शरीर सुदृढ़ हो, वो मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ इंप्रूव हो, वो तो करना ही पड़ेगा ना आपको, उसका तो कोई ऑप्शन नहीं है। दवाई तो बहुत जरूरत है तो आप थोड़े टाइम के लिए ले लीजिए, मगर जिससे आप इंप्रूव हो, जिससे शरीर अपने आप को ठीक करे, रिजुवनेट करे, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करे, आप भोजन को ज्यादा इस्तेमाल कर सके हैं। जो भी Kumbhak करते हैं वो कहते हैं अब मुझे ना फूड जो है ना, भोजन का नुकसान नहीं होता, खाते हैं तो हजम हो जाता है, भूख लग रही है, खुल के भूख आती है, ये सब बातें बोलते हैं। तो ये जब करेंगे तो मसल रीजनरेट होगा, मसल बनेगा, तो फिर क्या होगा, वो जो अगर वहां पे कमी है तो धीरे धीरे करके वो पूरी होगी। तीसरी बात, अलाइनमेंट। बॉडी का अलाइनमेंट हमेशा सही रखना चाहिए। बॉडी के तीन अलाइनमेंट होते हैं, नाभि, कौड़ी, नले। नाभि का अलाइनमेंट, मिडिल ऑफ चेस्ट कौड़ी का अलाइनमेंट, और स्केलेटल स्ट्रक्चर का अलाइनमेंट। जो इनर थाई है उससे स्केलेटल स्ट्रक्चर का अलाइनमेंट होता। तो ये नाभि, कौड़ी, नले तीनों का अलाइनमेंट करेंगे तो पता चलेगा अगर किसी डिसअलाइनमेंट की, रीढ़ की हड्डी में अलाइनमेंट नहीं है सपोज करो, तो उसकी वजह से स्ट्रेस आ रहा है कमर पे, तो अलाइनमेंट करने से स्ट्रेस कमर पे कम हो जाएगा, धीरे धीरे करके खत्म हो जाएगा। ये तीन तरीके बताए मैंने आपको, और भी बता सकता हूं मैं आपको, है ना। अगर ऐसा है, एक टिप भी देता हूं, वो कहते हैं ना, वो क्या कहते हैं, टोटका, टोटका तो नहीं, फिर भी काम करता है, एक टिप दे देता हूं मैं आपको। थोड़ा अपने शरीर को ना स्लांट लिटाएं, पांव ऊपर सिर नीचे, पांव ऊपर सिर नीचे, ऐसे स्लांट, सिर यहां पे, पांव ऊपर, पांव के नीचे तीन तकिया, कमर के नीचे दो तकिया, सिर नीचे, ऐसे आधा घंटा लेटेंगे, कमर का दर्द, घुटने के दर्द में आपको आराम मिल जाएगा। मगर ये इलाज नहीं है, <laughs> ये रिलीफ है, ये रिलीफ है, आपको रिलीफ मिल जाएगा। हफ्ते में दो तीन बार कर सकते हैं, उससे बहुत रिलीफ मिलेगा।